वीडियो पाउस करके सूचना को जरूर रीड करें दोस्तो रिटन गिफ्ट के नाम से वीडियो याद आ गया होगा आपको कि यूपी के एक बीजेपी नेता ने ट्विट किया कि ये रिटन गिफ्ट है यूपी पुलिस की और से और उस वीडियो के अंदर कुछ पुलिस कर्मी कुछ लोगों के साथ पुलिस कस्टेडी में मारपीट करते नजार आ रहें तो अब हमारा उद्देश है कि हम आपको बताएं कि भी क्या कहता है कानून उस ट्वीट के बारे में भी बात करेंगे लेकिन उससे पहले हम बात करे है कि साब हमने ऐसा कुछ नहीं किया यह फेक है कि अब एक्च्वल में कानून भी केता है कि पुलीस कस्टेडी के अंदर किसी क्रिमिनल के साथ भी पुलीस मारपीट नहीं कर सकती है अगर मारपीट करती है तो ऐसे व्यक्ति कि खिलाब संबंदित IPC की धाराओं के तहित मा मारपीट की याकर आपको जेल मेंकिगा तो आपने के मादिंस लगा करके शिगायत कर सकत है किसी मेंबर को अदे पर बेचख कर सकते हैं नहीं हो यह सीमपल सी बात है लेकिन दोस्तों है एक तच्वाइट करके कहा है कि सभी रिटनमिट है अगर कोई वेक्ति किसी फेक information को फेक report को फेक news को फेक rumor को public में इस तरह से भेज रहा है और उसका allocation किस पे एक तरीके से पुलीस के उपर पुलीस की छवी को यहाँ पे खराब करने कोशिश की जा रही है बीजेपी नेता के दौरा और पुलीस कहती है कि जाब यह fake है तो क्या कहता है कानून अगर कोई इस तरीके का fake rumor फेला रहे हो तो सुप्रिम कोड का judgment भी इसके उपर और कानून IPC की धारा 505 का B और C में यह भी बताएगा है कि ऐसे वेक्ति के खिलाफ जो rumor फेला रहा है कारूनी कारवाई की जाएगी जिसमें ऐसे वेक्ति को तीन साल तक की सजाओ सकती है अब पुलीस अगर सही है पुलीस ने ऐसा कुछ नहीं किया है तो B.J.P. नेता के खिलाफ कारवाई क्यों नहीं होरी fake report, fake news fake rumor फेलाने के लिए सोचने का प्रशन है ये मन में आपके सवाल आना चाहिए अगर मान लीजिए इस जिंगे पे कोई कॉंगरेस नेता ने इस तरीके का tweet क्या होता और actual में वो fake news होती fake rumor होती तो क्या करती पुलीस उन वेक्तियों के खिलाफ ये आप से पूछ रहूं मैं मेरा नुमान तो वहीं जा रहा है मुझे लगता है आपका ही वहीं जा रहा होगा तो फिर बीजेपी नेता के साथ इस तरीके का वेवार प्यार बारा अगर fake है तो क्योंकि पुलिस तो के रही नहीं हमने कुछ नहीं किया ये गलत है गलत तो भई कारवाई करो उसके खिलाब वो आपकी छवाय चवी को क्यों खराब कर रहा है तो बात समाझ में आई ये कि अगर कोई पुलिस ओफिसर पुलिस कस्टेडी में मार्पीड करता है तो इस वेक्ति खिलाब तो कारवाई की जा सकती है लेकिन जो फेक इंफॉल्मेशन शेर कर रहा है अगर येसा नहीं है तो उसके खिलाब भी पांसो पांच आई पीसी के तहट और साती आई टी एक्ट के संबंदित धाराओं में मामला दर्च किया जाएगा सीधी करतारी ऐसे वेक्ति की दोस्तों वीडियो चलागा तो लाइक करें शेर करें एसे वीडियो देखिए नहीं फोलो करें दोस्तों तेंक यू